प्रत्येक व्यक्ति के भीतर सृजन का गुण है। प्रत्येक व्यक्ति के भीतर अवसरों को जन्म देने की एक असीम ताकत है। हम कई बार अपने भीतर से भय को जन्म देते हैं और न जाने कितने लोगों को विचलित करने का कार्य भी करते हैं। एक दिन हम खुद आकलन करें कि कितने लोगों को सकारात्मक सोच के साथ प्रेरित किया, कितने लोगों को सजग किया और कितने लोगों को हमने डराने का कार्य किया, तो एक समग्र विश्लेषण अपने व्यक्तित्व का सामने निकल कर आता है। हम ऑफिस के भीतर गए, कोई एक बात सुनी और वो चारों तरफ नकारात्मकता के साथ में और फैलती चली गई, जिसकी जिम्मेदारी हमारे साथ में भी बहुत गहरे से जुड़ी रही। और वहीं एक व्यक्ति विशेष की जो स्थिति है उसने सजग किया और ये भी कहा साथ में ही कि कहीं पर भी चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। हम सभी अपने कर्म के साथ में चल रहे हैं, जो भी स्थितियां सामने आएगी अपने कर्म के बलबूते सुलझाने का कार्य करेंगे। जब शुरुआत की थी यहाँ पर तब भी कोई विशेष स्तर पर नहीं थे। आज ईश्वर ने जो मौका कर्म करने का अवसर प्रदान किया है उसके साथ और अच्छे से चलने का कार्य करते हैं। नकारात्मकता और सकारात्मकता ये दो पहलू हैं, प्रत्येक क्षण सामने रहते हैं। जब भी हम सप्ताह के पहले दिन की शुरुआत करने वाले हों और वो भी महीने का पहला दिन भी साथ में हो, पूरी ऊर्जा के साथ में चलें, संभावनाओं की तलाश करते हुए चलना इन 30 दिनों के साथ में, और उसके पहले दिन की शुरुआत भी अपनी भरपूर ऊर्जा के साथ में करना कहीं न कहीं नए सिरों को जन्म देने वाली होती है। जहाँ एक द्वार बंद होता है वहीं न जाने कितनी आशा और उम्मीदें सामने दूसरे द्वार के साथ गाहे बगाहे खड़ी होती है। हमें कहीं न कहीं उस अवसर को पहचान कर चलने की आवश्यकता रहती है। हम यहाँ 1 जून 2020 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। सोमवार रहेगा, ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष चल रहा है, तो वहीं चंद्रमा आज कन्या राशि स्थान में ही विराजमान रहने वाले हैं। सूर्यदेव 16 अंश की व्यवस्था के साथ वृषभ राशि में ही गतिमान और गतिशील। हस्त नक्षत्र की स्थितियां इस दिवस में सूर्योदयकालिक स्तर के साथ में रहने वाली है। शुरुआत मेष राशि के साथ। कामकाजी जीवन में थोड़े बहुत भय सामने आ सकते हैं जिसके निस्तारण की आवश्यकताएं आपको रहेंगी। व्यापारिक जीवन में त्वरित गति के साथ किसी भी निर्णय को लेने से आपको यहाँ बचना चाहिए। एक प्रयास तो ये करें। वहीं पर नौकरी पेशा जीवन के अंदर जो भी संशय बने हुए थे आज वहां पूर्ण विराम लग सकता है, किंतु संघर्ष थोड़ा बहुत परेशान करेंगे। ये ध्यान रखें कि जो भी कामकाजी जीवन में हम चल रहे हैं वहां आर्थिक गतिविधियों में एक कैलकुलेटिव अप्रोच रखें और साथ ही साथ में जो संबंध हमने लंबे समय से अपनी मेहनत के साथ में अपने व्यवहारिक दृष्टिकोण के साथ में स्थापित किए हैं उसको और अच्छे से सींचने का कार्य करें। भावी भविष्य के अंदर वही रिश्ते बेहद अच्छे तरीके से सहयोग देने वाले रहेंगे। ये एक बात, गृहस्थ जीवन का सहयोग भी बना हुआ है, तो वहीं पर भाग्य की स्थितियां उस स्तर के ऊपर आपके लिए यहाँ पॉजिटिव अप्रोच नहीं दिखा रही है, उसी वजह से हल्के फुल्के संघर्ष हैं। संतान पक्ष के साथ में जो कहीं ना कहीं एक गलतफहमी बनी हुई थी या फिर एक कम्युनिकेशन गैप बना हुआ था, आज उसके दूर होने की संभावनाएं भी शाम के समय के बाद बन सकती हैं। वृषभ राशि, यहाँ अगर आप शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेना चाहते हैं या फिर आप अपने लिए कोई निवेश संबंधी स्थितियों को बहुत अच्छे से आगे लेकर चलना चाहते हैं, उस लिहाजा ये दिन महत्वपूर्ण। और नौकरी पेशा जीवन के अंदर जो भटकाव था या कहीं ना कहीं हम एक विचलित करने वाले स्तर के साथ में चल रहे थे, वहाँ पर भी कैलकुलेटिव अप्रोच में पॉजिटिव एक जो फ्रेम रहता है वो सामने बना रहेगा आपके लिए। व्यापारिक जीवन के साथ चल रहे जातकों के लिए आज ये दिन डिमांड और सप्लाई की पोजीशंस में ध्यान रखने का है, तो वहीं व्यवहार में आप एक तरह से लचीलापन बनाकर रखिएगा और जो पूर्ण रूप से भीतर करुणा का भाव रहता है या लोगों से जुड़ने की जो प्रवृत्ति रहती है उसको बहुत अच्छे से स्थापित करके चलें। भाग्य का सहयोग बना रहेगा। धनागमन की संभावनाओं से इनकार नहीं कर रहे हैं। वक्ता के किसी भी कामकाज के साथ में अगर आपका जुड़ाव रहा है, ये दिन आपके लिए बेहतर संभावित स्थितियों को सामने लेकर आ सकता है। मिथुन राशि, गौर करने लायक बात यहाँ पर यह है कि प्रबंधन संबंधी कामकाज जो कि भले ही व्यापार या फिर नौकरी के साथ में जुड़ा हुआ हो, कोई भी निर्णय लेना हो, लोगों के साथ में सलाह करके ही हमको उस और बढ़ना चाहिए। ये एक बात। कामकाजी जीवन के अंदर थोड़ी सी जटिलताएं परेशान कर सकती हैं आपको। स्वयं का मूल्यांकन करके चलना अत्यधिक आवश्यक है, किंतु दूसरे लोग आपका बारंबार मूल्यांकन कर रहे हैं और आप उसी को अपने भीतर आत्मसात करते चले जा रहे हैं, उससे खुद को थोड़ा सा बचाना चाहिए। तो वहीं पर पिता के साथ कोई भी कामकाज चल रहा है, आप अपने निर्णय को एक तरह से डिसाइसिव मोमेंट्स के साथ में नहीं लेकर चलें। जो आपने कहा है वही सही है, उस प्रवृत्ति से आज पिता के साथ किसी भी कामकाज में आप जुड़े हुए हैं उससे स्वयं को बचाना चाहिए। इच्छा शक्ति की स्थितियां जागृत है, किंतु ऊर्जा किस ओर जानी चाहिए ये आपको बेहद अच्छे तरीके से समझकर चलना होगा। महत्वाकांक्षाएं खर्चे करवा सकती है महीने के पहले दिन में, उससे थोड़ा सा बचें आप। सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में ये दिन बेहतर परिणाम लेकर आएगा, तो वहीं पर जो कुटुंबीजनों का और गृहस्थ का सहयोग मिलता है वो आपके लिए एक आधारभूत स्तर को निर्मित कर रहा है, जिसके सहारे आप गतिमान हो पाएंगे। कर्क राशि, सबसे पहले आप ये देखिए कि भाग्य का सहयोग व्यापारिक और नौकरी पेशा जीवन में आज बना हुआ है आपके लिए। कामकाजी जीवन के अंदर समय का बहुत अच्छे से ध्यान रखकर चलिएगा और उसकी वजह से ही आपको एक मेजर रेस्पॉन्सिबिलिटी मिलने की उम्मीद भी रहेगी, जिससे कि आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, अपने कामकाज में और अच्छे तरीके से संलग्न होने का काम करें और एक महती जिम्मेदारी के साथ में भी आप अपने कार्य क्षेत्र में प्रखरता स्थापित कर पाएं। ये तो एक प्रवृत्ति, वहीं दूसरे स्तर पर इस बात पर भी गौर करने की आवश्यकताएं पूर्ण रूप से आपके लिए बनी हुई है कि भावनात्मक तौर के ऊपर कोई भी निर्णय लेने से हमको बचना चाहिए। भाइयों और मित्रों का सहयोग निरंतर तौर के ऊपर आपके लिए यहाँ आज के दिवस में बना हुआ है। एग्रीकल्चर संबंधी कोई भी कामकाज जहाँ चतुर्थ और मंगल दोनों की पोजीशंस को देखना आवश्यक होता है, ये दिन वृद्धि के सिरों को निर्मित कर रहा है आपके लिए। वहीं सिंह राशि, धनागमन की स्थितियां आज व्यापारिक जीवन के अंदर बहुत अच्छे से बनी हुई है। जो बारंबार हिडन प्रॉब्लम सता रही थी उससे मुक्त होकर आप आगे बढ़ सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। जो गले संबंधित और त्वचा संबंधित रोग होते हैं वो पहले से अगर सता रहे थे और आज उसमें वृद्धि होती है तो प्रॉपर बेस के ऊपर आपको डायग्नोस करवा के ट्रीटमेंट की ओर भी जाना चाहिए, उसमें बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतें। ऋण संबंधी कोई भी स्तर के ऊपर आपको महत्वपूर्ण निर्णय लेने की ओर अग्रसर होना था, उस लिहाजा भी इस दिन को आप संभावित तौर के ऊपर खुद के लिए बहुत बेहतर मानकर चलिएगा। ये तो एक बात। वहीं पर कुटुंबी जनों के साथ किसी भी व्यापार की शुरुआत करना चाहते हैं तो आप पेपर क्लियर अप्रोच के साथ में चलिएगा, यानी कि स्पष्ट सब कुछ लिखित तौर के ऊपर रहे, जिससे कि पारिवारिक जीवन के रिश्ते और वहीं पर जो एक तरह से व्यापारिक जीवन का आधार है जिसमें अर्थ क्षेत्र का तारतम्य बहुत अच्छे से जुड़ा होता है, वहां आप जितना लिखित स्तर के ऊपर स्पष्ट रहेंगे उतना ही खुद के लिए बेहतरी को निर्मित करते चले जाएंगे। इस बात पर गौर करने की आवश्यकता। रिसर्च और एनालिसिस संबंधी कामकाज में ये दिन तीव्रगामी आपके लिए बना हुआ है। कन्या राशि, सर्वप्रथम आत्मविश्वास के साथ में जिस भी कामकाज की आप शुरुआत करेंगे उसे पूर्ण करके ही दम लेंगे। कोई भी कार्य जो अधूरा छूटा हुआ था यहाँ आप उसको एग्जीक्यूशन के मोड की तरफ लेकर जा सकते हैं। तकनीक संबंधी या प्रबंधन संबंधी कामकाज के साथ में जुड़ाव है तो यहाँ आपके लिए छोटी मोटी रिस्क लेना आवश्यक है, यानी कि कोई भी ऐसी स्थिति आती है जो निर्णय आपके ऊपर छोड़ा गया है और वहां लग रहा है कि जोखिम सामने आ सकता है तो भयभीत होने की दरकार नहीं है, आप उस निर्णय की ओर गंतव्यशील हो सकते हैं। गृहस्थ जीवन के साथ में ये दिन एक तरह से नई जो प्रगाढ़ता की स्थितियां होती है, कहीं ना कहीं एक क्लैशेस थे जिसको हमने अवॉइड किया और अब आगे बढ़े हैं। ये दिवस विशेष वहां एक सपोर्टिव लेवल आपके लिए दिखा रहा है। तो साथ में ही भाग्य का सहयोग पूर्ण रूप से स्थापित रहेगा आपके लिए। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में निवेश भी यहाँ बेहतर परिणाम आपको भविष्य के भीतर दे सकते हैं। कोई भी नया ऑफर, भले ही व्यापार हो या नौकरी पेशा जीवन आता है, उसको बहुत अच्छे से जांचें, परखें और फिर अगर आप नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाते हैं तो एक बेहतर स्थिति आपके लिए बनी रहेगी। तुला राशि, सबसे पहले यहाँ खर्चों के ऊपर नियंत्रण की आवश्यकता आपके लिए है। जो भी एक्सपेंसेस ड्रिवन अप्रोच है उससे बचकर चलिएगा। विदेश संबंधी कामकाज में एक तीव्रगामी स्तर आपके सामने आ सकता है जो कि एक प्रॉफिटेबल लेवल को दिखाएगा और साथ ही साथ में जो रोग संबंधी स्थितियां परेशान कर रही थी आज वहां नियंत्रण आपके लिए स्थापित हो सकता है। ये एक बात। शत्रुवत स्थितियां जो व्यापारिक जीवन में बारंबार अवरोध की पोजीशंस को क्रिएट कर रही थी, जिसकी वजह से हम कहीं ना कहीं परेशान थे, ये दिवस विशेष वहां सॉल्यूशन को लेकर आ सकता है आपके लिए बेहद आसानी के साथ। गृहस्थ जीवन के साथ कोई भी कामकाज को आप आगे बढ़ा रहे हैं तो वहां थोड़ा सा धीमापन रखिएगा और साथ में ही जो इच्छा शक्ति के अभाव की वजह से हम कहीं ना कहीं खुद को नैराश्य की ओर धकेलने वाले होते हैं, उससे भी स्वयं को थोड़ा सा दूर रखने की आवश्यकताएं यहाँ रहने वाली है। शिक्षा संबंधी स्तर के ऊपर डिस्ट्रैक्शंस परेशान कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप जिस तारतम्य के साथ में चल रहे थे उसमें कमी आ सकती है। तो यही वजह है छोटे-छोटे इंटरवल्स के अंदर खुद को आप रिफ्रेश करते रहें और उसके बाद में ही अपनी जो शिक्षा की स्थितियां हैं उसको आगे बढ़ाएं, जिससे कि दोनों ही स्तर बहुत अच्छे से एक मेंटेनेबल पोजीशंस के अंदर चलते चले जाएं। आध्यात्मिक चिंतन के साथ चलते हुए जातकों के लिए योगाभ्यास या फिर ध्यान आदि की जो एक तरह से प्रक्रियाएं रहती है उसके साथ आप स्वयं को जागृत कर रहे हैं। ये दिन नव अवसर आपके सामने लेकर आ सकता है। चर्चा वृश्चिक राशि की। व्यापारिक जीवन के अंदर ये दिन लाभ की प्रवृत्तियों के साथ आपके लिए अग्रसर रहेगा, जहां बेहतर स्थितियां सामने आ सकती है। शेयर मार्केट संबंधी निवेश के लिहाजा भी इस दिन को हम बेहद अच्छे अवसर के साथ में आपके लिए देख रहे हैं। संतान पक्ष के साथ में जो भी दुविधाएं बनी हुई थी या एक लैक ऑफ क्लैरिटी की पोजीशन थी, वहां पर भी स्पष्टता आपके सामने आ सकती है। ये एक स्पष्ट स्थिति है। तो वहीं विदेश संबंधी कामकाज के अंदर जो लंबे समय से आपके लिए प्रवृत्तियां अटकी हुई थी, जिसमें एक स्पष्टता नहीं आ पा रही थी, यहां जुड़ाव का स्तर आपके लिए निर्मित हो सकता है। ये तो एक बात। मानसिक सुख की स्थितियों के अंदर वृद्धि और वहीं दूसरे स्तर पर आप ये भी बात नोट करके चलिएगा कि किसी व्यक्ति विशेष से कोई लंबे समय का लेन देन अटका हुआ था, वहां पर भी आपके लिए एक स्पष्टता आ सकती है। व्यापारिक जीवन में नएपन की आवश्यकताएं रहेंगी तो वहीं पुराने अनुभवों को संलग्न करके अपने भीतर ही कामकाज की ओर बढ़ना चाहिए। यानी कि कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेना है, किसी व्यक्ति विशेष के साथ में जुड़ना है, तो पहले ये जांच लें हम कि उस व्यक्ति विशेष के साथ पुराने अनुभव कैसे रहे हैं। हमने अगर धोखा खाया है, थोड़ा सा रुकें, जांचें परखें और फिर ही आगे बढ़ें तो ज्यादा अच्छा है। चर्चा धनु राशि की। सबसे पहले प्रबंधन संबंधी कामकाज के अंदर ये दिन आपके लिए एक बेटर अप्रोच को लेकर आ सकता है, ये एक बात। वहीं पर इच्छा शक्ति का कहीं पर भी दूर दूर तक अभाव नहीं है। जब भाग्य का सहयोग हो और हम व्यापारिक जीवन के अंदर आमूलचूल परिवर्तन करने वाले हों, लंबे समय से मन के अंदर ये सारी ही गणनाएं चल रही थी कि हमको परिवर्तन की ओर जाना है, उस लिहाजा इस दिन को आप श्रेष्ठतम मानकर स्वयं के लिए चल सकते हैं। जिस ऊर्जा की कमी से जीवन जूझ रहा था, कहीं ना कहीं एक नकारात्मकता बारंबार परेशान कर रही थी और हम अपने वास्तविक स्तर को प्राप्त करने के लिए बार-बार प्रयास कर रहे थे, किंतु वो स्तर प्राप्त नहीं हो पा रहा था। यहां फिर से आप प्रयास करें, फ्लेक्सिबल अप्रोच को रखें, त्वरित गति के साथ में निर्णय लेने की तरफ जाएं। गृहस्थ जीवन का, माता-पिता का सहयोग और मित्रों के एक तरह से उत्साह वर्धन की वजह से आप अपने कामकाज में फिर से एक एग्जीक्यूशन के लेवल को प्राप्त कर सकते हैं। इस बात को स्मृतियों में चिरस्थायी तौर के ऊपर लेकर चलने की आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी। ये तो एक बात। वहीं दूसरे स्तर पर इस बात को भी आप गौर करके चलिएगा कि जो हमने अपने सहयोगियों के साथ में किसी कामकाज की शुरुआत की थी, नौकरी पेशा जीवन में कुछ सहयोगी साथ में थे, कलीग्स के रूप में उनके साथ में किसी कार्य की शुरुआत की, मन मुटाव की स्थितियां हैं, यहाँ विच्छेद की पोजीशन आ रही है, तब भी आप धैर्य बनाकर रखते हैं तो ज्यादा बेहतर रहेगा। और मकर राशि, भाग्य का सहयोग बना हुआ है आपके लिए। वहीं दूसरे स्तर के ऊपर जो एक महत्वपूर्ण बात है वो महत्वाकांक्षाओं के साथ में जुड़ी हुई है। महत्वाकांक्षाएं आज आपकी ड्राइविंग फोर्स रहने वाली है। उच्च शिक्षा की स्थितियों में जो बारंबार परेशानियां सामने आ रही थी और एक स्पष्ट स्तर नहीं बन पा रहा था, ये दिवस विशेष वो सारी ही संभावनाएं आपके लिए लेकर आ रहा है। उच्च शिक्षा के साथ में अगर आप किसी कामकाज को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उस हिसाब से भी इस दिन को सर्वश्रेष्ठ माने। ऋण संबंधी किसी भी स्तर के साथ लंबे समय से परेशानियों के सरोकार बने हुए थे और मन के भीतर एक घुटन चल रही थी, यहां पर रिलीफ मिलने की उम्मीद पूर्ण रूप से बनी हुई है। तो जो भी संभावित सिरा सामने आता है उसको स्वीकार करें और फिर आगे बढ़ने का कार्य करें। वाणी संबंधित कामकाज में भी यहाँ एक तीव्रता आपके लिए बनी रहेगी और साथ ही साथ में जो मित्रों के साथ किसी कामकाज की आपने शुरुआत की थी वहां पर भी आपको ज्यादा इंटेलिजेंस दिखाने की रिक्वायरमेंट रहेगी, जिससे कि वो काम और अच्छे से प्रॉस्पेरिटी की ओर बढ़ पाए।
कुंभ राशि, किसी भी कामकाज की शुरुआत करने से नएपन के साथ आपको बचना चाहिए। वाणी पर नियंत्रण स्थापित करके चलें। रिसर्च संबंधी कामकाज में ये दिन कुछ नयापन लेकर आ सकता है। व्यापारिक जीवन के अंदर हौसलों को निराशाओं के साथ में नहीं जोड़ना चाहिए। जब व्यक्ति के भीतर का हौसला निराशावादिता के अंधकार के भीतर चला जाता है तो वहीं से हम प्रत्येक स्तर के ऊपर संशय और अंधकार को समेटने का कार्य कर देते हैं, यानी कि पूरे तरीके से हम नकारात्मकता की ओर चले जाते हैं। उससे बचिए। विदेश संबंधी कामकाज के अंदर फिर से आपके लिए कुछ नए इंडिकेशंस सामने आ सकते हैं। पराक्रम जीवन का आधार है, किंतु यहां हमको पराक्रम दिखाने से बचना चाहिए। धैर्य को सुशोभित करके चलें अपने साथ में, तो वहीं पुराने रोग फिर से परेशान कर सकते हैं, उस लिहाजा आप ध्यान रखिएगा। शिक्षा संबंधी स्थितियों में जो रिलेशंस डेवलप हुए उसकी वजह से कहीं ना कहीं डिस्ट्रैक्शंस आ सकते हैं, तो एक सेग्रीगेशन की रिक्वायरमेंट रहेगी। स्थायित्व संबंधी कामकाज में कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए। मीन राशि, व्यापारिक स्तर के ऊपर सुधार के संकेत मिल रहे हैं। कामकाजी जीवन में छोटे-छोटे ब्रेक लेकर ही आपको आगे बढ़ना चाहिए। रचनात्मक क्षेत्र के साथ जुड़े हुए जातकों के लिए नए ऑफर सामने आ सकते हैं। धनागमन की संभावनाएं व्यापारिक जीवन को श्रेष्ठता देने वाली होगी, तो वहीं पर महत्वाकांक्षाओं के साथ में चलता हुआ व्यक्ति विशेष रिश्तों को कई बार खो देता है, उससे बचिएगा। प्रत्येक स्तर के ऊपर सार संभाल करके हमको चलना चाहिए। एजुकेशन के लेवल के अंदर यहाँ आपके लिए और अधिक स्ट्रांग होल्ड अप्रोच बन रही है। भाइयों के साथ कोई भी तरीके का वाद विवाद था उसको सुलझाने की ओर आप जा सकते हैं। फ्लेक्सिबिलिटी बनाकर रखिएगा, तो वहीं पर खर्चों की स्थितियों के साथ में दो चार आपको होना पड़ सकता है, किंतु बहुत ज़्यादा विचलित होने की दरकार यहाँ नहीं है। तो ये था 1 जून 2020 का dainik rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और आभार हृदय से।